हाँ जी दोस्तों, अब as 20 के अंदर हम Illustration नंबर टू डिस्कस करने जा रहे हैं। Illustration नंबर वन मैंने प्रोवाइड कर दिया और जितने भी चैप्टर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जितने भी वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं, playlist बना रखी है। Playlist की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ जाके आपके पास में playlist में कोई भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। अब आ जाइए Illustration नंबर टू पे। क्या कहता है Illustration number two? Same Illustration number one की तरह ही यहाँ पे भी वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स पूछे गए। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कहता है कि सर फर्स्ट जैन को आपके पास में बिगिनिंग है, मतलब कि दिसंबर तक चलेगा, जैन टू दिसंबर। अगर जैन दिसंबर, जैन जो है वो बिगिनिंग है तो सीधी सी बात है ईयर कौन सा चल रहा होगा, जैन टू दिसंबर चल रहा है आपके पास में। ठीक है, Illustration नंबर वन की तरह सेम। कहते हैं नंबर ऑफ शेयर अठारह सौ है। उसके बाद थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आया जब हमने शेयर्स को इशू करा छः सौ शेयर्स। एडिशनल इन्फॉर्मेशन ऐसे कुछ गिवन है, कहता है कि सर वैसे तो फेस वैल्यू दस दस रुपये है तो शेयर्स की, ठीक है, लेकिन पेड अप की बात करें तो जो बिगिनिंग में है वो तो पूरे के पूरे पेड अप है, लेकिन दिक्कत वाली बात यह है कि जो छः सौ शेयर्स हमने इशू करे थे वो अभी तक पाँच रुपये के हिसाब से पेड अप है। तो फेस वैल्यू दस रुपये है लेकिन अभी तक पाँच पेड अप है, पाँच बाकी है। तो कहते हैं कि sir weighted number of shares जब निकालो तो ये पाँच रुपये, ये जो पेड अप का परसेंटेज है वो भी आपको ध्यान में रखना पड़ता है। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले तो देखिए Illustration नंबर वन में पड़ा है वैसे ही आप सबसे पहले कैलकुलेशन करेंगे। कहते हैं अठारह सौ आपके पास में शेयर्स है, ठीक है, इंटू कर देंगे मंथ, ठीक है। अब फर्स्ट जैन के बाद कितने मंथ लगते हैं दिसंबर आने में, सीधी सी बात है ये तो फर्स्ट जैन मतलब कि ईयर का स्टार्टिंग पूरे बारह महीने सर, पूरे बारह महीने, तो डिवाइड बाई बारह, बारह इंटू डिवाइड बाई बारह, ठीक है, तो इंटू बारह डिवाइड बाई बारह, ये आपके पास में पूरे बारह महीने रहे, इसलिए Illustration नंबर वन में तो ये चीज़ आपके पास में पढ़ा दी मैंने। इसके बाद कहता है कि सर ऐड कर देंगे क्योंकि इशू किया है, बाईबैक होता तो माइनस करते, इशू करते हैं तो ऐड करते हैं, क्योंकि इशू करने से शेयर्स की कैपिटल बढ़ जाती है तो ऐड करना है, ठीक है। कहते हैं छः सौ शेयर्स इशू करें तो छः सौ ऐड कर देंगे सर, लेकिन सर छः सौ क्या पूरे साल के हिसाब से, आंसर इज़ नो। कहता है जिस डेट को ये इशू है उसके बाद ईयर एंड डेट कितने मंथ में होता है, ये मंथ कैलकुलेट करना, उस मंथ को मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड बाई बारह। तो कहता है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, मतलब कि अक्टूबर तो ख़त्म हो गया, नवंबर और दिसंबर आपके पास में दो महीने, तो इंटू दो करेंगे और डिवाइड बाई बारह। क्या ये चीज़ क्लियर है? ये चीज़ आपके पास में क्लियर है। तो ये बस वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स मिल गया। लेकिन सर यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो पेड अप वैल्यू है उसे भी कंसिडर करना पड़ता है अगर गिवन है तो। नहीं गिवन है तो हम तो एज्यूम करते हैं कि पूरा का पूरा पेड अप होगा, लेकिन अगर वो क्लियरली आपको देता है कि सर पेड अप इतना है तो कंसिडर करना पड़ेगा। कहते हैं कि ध्यान रखिए अगर कोई फुल्ली पेड अप है तो वो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कहीं पे पेड अप फुल्ली नहीं है तो उसका परसेंटेज निकाल लो, कितना पेड अप है, उस परसेंटेज को मल्टीप्लाई कर दो। कहते हैं कि सर यहाँ पे तो फुल्ली पेड अप है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, नो एडजस्टमेंट आपके पास में कुछ करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन ये जो 600 इशू किया है वो कहता है कि दस रुपये पे आपके पास में फेस वैल्यू है, लेकिन पेड अप कितना है पाँच, तो इस आप इसका परसेंटेज निकालिए। कैसे निकलेगा? सीधी सी बात है, जितना पेड अप है डिवाइड बाई टोटल, जितना पेड अप है डिवाइड बाई टोटल, कहता है पाँच पेड अप है डिवाइड बाई टोटल कितना है फेस वैल्यू दस रुपये, तो पाँच डिवाइड बाई दस रुपये इंटू परसेंटेज करेंगे, इंटू हंड्रेड मतलब कि परसेंटेज आ जाएगा फिफ्टी परसेंटेज। तो यहाँ पे आपके पास में हंड्रेड परसेंट होता है, वैसे लिखो या फिर ना लिखो क्या ही फ़र्क पड़ता है, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो इंटू हंड्रेड परसेंट करेंगे यहाँ पे और इंटू यहाँ पे फिफ्टी परसेंट। इसलिए मैंने कहा कि सर यहाँ पे हंड्रेड परसेंट लिखो या फिर क्रॉस कर दो, क्या ही कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे फ़र्क पड़ता है क्योंकि परसेंटेज डिफरेंट है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट नहीं फिफ्टी परसेंट पेड अप है तो फिफ्टी परसेंट ही लेंगे, ठीक है। निकालिए आंसर, वही आंसर आपके पास में आ जाएगा। कहता है अठारह सौ इंटू बारह डिवाइड बाई बारह इंटू हंड्रेड परसेंट, तो वही रहेगा आपके पास में, ठीक है। अठारह सौ इंटू बारह डिवाइड बाई बारह इंटू हंड्रेड परसेंट, तो कितना आएगा, अठारह सौ ही रहेगा, ठीक है। तो ये तो अठारह सौ ही रहना है, बस यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है। छः सौ into two divide by twelve तो करना ही है, six hundred into two divide by twelve तो करना ही, सौ आया। लेकिन क्या सौ शेयर्स मानेंगे? Answer is no, fifty percent paid up है तो उसे कन्वर्ट कर देंगे फिफ्टी परसेंट में, तो इंटू फिफ्टी परसेंट आपके पास में, तो पचास आपके पास में। क्या ये चीज़ आपके पास में क्लियर हुई? तो पचास शेयर्स आपके पास में आए, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ बन जाते हैं नंबर ऑफ शेयर्स अठारह सौ पचास आपके पास में शेयर्स, ठीक है। अठारह सौ पचास नंबर ऑफ आपके पास में वेटेड एवरेज शेयर्स आपके पास में लीजिए। तो ये क्वेश्चन भी आपके पास में ख़त्म, क्रॉस चेक भी आप कर सकते हैं यहाँ पे, आंसर आप अठारह सौ पचास शेयर्स, ठीक है। वही उसी तरीके से कैलकुलेशन किया है, हम एग्जाम में आप इस तरीके से आप दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है जी। Illustration नंबर टू भी कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद Illustration नंबर थ्री देख लेंगे।